हेलो दोस्तों, welcome to Cherry Aspirants. तो जैसा कि आप बहुत दिन से इंतजार कर रहे थे झारखंड बीएड के एंट्रेंस एग्जामिनेशन का रिजल्ट के लिए 2022 का रिजल्ट, तो फाइनली 2022 का रिजल्ट जारी हो चुका है। इस पीडीएफ में आप देख सकते हैं कि आपका रैंक क्या आया, आप कितने सारे बच्चे जो फॉर्म भरे वो उनमें से आपकी रैंक क्या है और कितना कट ऑफ गया हुआ है। ठीक है दोस्तों, अगर आप राइट साइड से देखें तो CML Rank का कॉलम आपको फिफ्थ नंबर कॉलम में मिलेगा और जिस बच्चे का एक CML Rank है, जैसा कि आपको स्क्रीन में दिखा रहा है, उस बच्चे ने 100 मार्क्स में एंट्रेंस एग्जाम में उसने स्कोर किया है 70 मार्क्स, 76 मार्क्स, यानी 76 मार्क्स ये हाईएस्ट गया पूरे Jharkhand combined entrance competitive examination के बीएड एंट्रेंस एग्जाम में। ठीक है, वो आपका कितना गया, सबसे हाईएस्ट मार्क्स 76, यानी 76 नंबर लाने वाले बच्चे का रैंक एक है। अगर आप नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक हज़ार एक सौ बिरासी पेजेज के नीचे यानी लास्ट पेज में आपको देखने को मिलेगा कि जिस बच्चे ने माइनस एट पॉइंट फाइव स्कोर करा है, यानी लास्ट बच्चा, ठीक है, उसका रैंक है बयालीस हज़ार चार सौ चौवन, यानी forty two thousand five hundred fifty four, यानी इतने ही बच्चे ने एग्ज़ाम दिया और उसका माइनस एट पॉइंट फाइव जिस बच्चे का है उस बच्चे का रैंक बयालीस हज़ार पाँच सौ चौवन है। तो यानी इतने सारे बच्चे जो है झारखंड में एग्ज़ाम दिए। दोस्तों, इसमें हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि आपकी जो CML Rank आई हुई है उससे आपको गवर्नमेंट BEd College मिलने के कितने चांसेस हैं और कितने नहीं हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि ये पूरी डिपेंड करता है कैटेगरी पर। कुछ बच्चे जनरल हैं, कुछ बच्चे बी सी वन हैं, कुछ बच्चे बी सी टू हैं, ठीक है, कुछ बच्चे एस टी हैं और एस सी हैं। तो इस पे इस कैटेगरी से ही डिपेंड करता है कि आपका गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले आप देखिए कि गवर्नमेंट कॉलेज हमारे झारखंड में कितने हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो इस video के लिंक में आपको नीचे दिया गया होगा, इस चैनल पे जाएंगे तो आपको झारखंड के टॉप मोस्ट चार BEd College के बारे में, जो सरकारी BEd College है उसका फी स्ट्रक्चर विथ प्रूफ रसीद के साथ मैंने बताया है, तो आपको देखने को मिल जाएगा कि कितना गवर्नमेंट कॉलेज है और उसके फीस क्या है। ठीक है, आज हम बताने वाले हैं कि कितना रैंक आएगा तो आपको मिलेगा। तो इस video में जो कि आप नए हैं तो चैनल को लाइक subscribe करना ना भूलें। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं दोस्तों तो आपकी रैंक अगर 400 मतलब 400 के आसपास है, अंडर 400 है, तो आपकी चांसेस थोड़ी बहुत बन रही है। थोड़ी बहुत क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि आप देखिए चार BEd College सरकारी है, जिसमें से एक है फुल्ली गर्ल्स की, जो कि government women teacher training college Bariatu Ranchi कहलाती है, और एक है दूसरा नंबर है आपका कांके रांची में, यानी government teacher training college Kanke Ranchi. दोनों रांची में ही है, एक फुल्ली गर्ल्स का और एक फुल्ली बॉयज़ का। तो बचे और दो, जो कि एक देवघर में है और एक हजारीबाग में है, और ये दोनों कॉलेज दोस्तों कोएड है, यानी इसमें बॉयज़ प्लस गर्ल्स दोनों है। ठीक है, तो यहाँ पे 200 सीट हुआ और यहाँ पे 200 हुआ, यानी 400 सीट एक कॉलेज कंटेन करता है 100 सीट। तो अगर आपके यहाँ पर 4 कॉलेज सरकारी है तो कितने हो गए, 400 सीट हो गए। अब अगर जिसका CML Rank 400 के आसपास या 400 से नीचे रहा होगा उसको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेस होंगे, और जिसका 400 से ज़्यादा रहा है उसको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेस नहीं बनेगा। फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की मैं बात कर रहा हूँ। हाँ, एक शर्त पर बन सकता है, अगर आप S T S C category के से बिलोंग कर रहे हैं तो आप लगभग हंड्रेड सॉरी थाउजेंड रैंक तक भी अगर आपका CML Rank आया है तो चांसेस बनेगा कि आपको गवर्नमेंट BEd College मिलेगा। गवर्नमेंट BEd College यानी Fully Government BEd College। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो फीस होती है दोस्तों वो मात्र 8 से 10 हज़ार में आपका फर्स्ट ईयर होगा और फिर से 8 से 10 हज़ार में आपका सेकेंड ईयर होगा, यानी टोटल 20,000 के आसपास आपको फीस लगेंगे और आपका 2 साल पार हो जाएगा। वहीं सरकारी BEd College के अपेक्षा अगर देखें प्राइवेट में तो आपको प्राइवेट BEd College में लगभग 1.5 लाख रुपए लगते हैं, किसी किसी में तो 2 लाख भी पड़ जाता है। और <clears throat> इसमें आपको इतने पैसे देने होंगे तभी आपका बीएड कंप्लीट होगा 2 साल का, ठीक है, 2 लाख के आसपास। तो यहाँ पर क्या है कि आ, फिर स्कॉलरशिप भी कुछ मिलता है। तो इसमें हम लोग ये बोलेंगे कि जो भी बच्चे का यहाँ पर आप देखें कि CML Rank 1 वाले का 76 मार्क्स गया है, तो 76 मार्क्स, और इसमें हम मार्क्स की बात अभी नहीं करेंगे, CML Rank की बात करेंगे, क्योंकि अब अब सबको पता चल चुका है कि CML Rank कितना है। तो CML Rank 400 के नीचे है, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं तो आपकी चांसेस थोड़ा बहुत बन रही है, 300 200 है तो गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की, ठीक है। टॉप मोस्ट गवर्नमेंट कॉलेज में लड़कियों के लिए बरियातू रांची है, लड़कों के लिए आपका हो जाएगा ये कांके रांची, ठीक है, government teacher training college Kanke Ranchi. उसके बाद अगर आप कोएड में लेना चाहते हैं जहां लड़कियां लड़कियां साथ में पढ़ती है तो आपका देवघर हो गया और हजारीबाग हो गया, तो यहाँ पर हो गया, ठीक है। तो मैंने बता दिया आपको कि जो बच्चे BC1 या BC2 से बिलोंग करते हैं और, और उसका कैटेगरी रैंक से अगर आप देखें, हम CML Rank की बात कर रहे हैं तो CML Rank से देखें तो 400 के आसपास है, कैटेगरी रैंक ऑफकोर्स कम ही होगा, ठीक है। तो उसकी चांसेस थोड़ी बहुत बन रही है, यानी 300 के आसपास अगर आपका है BC1 और BC2 वाले बच्चे का तो आपका चांसेस बनता है। अगर आप, मैं कैटेगरी के नहीं बात कर रहा, BC1 और BC2 category के बच्चे जिसका CML Rank 300 है उसका चांसेस बनता, ठीक है। और 300 के आसपास जिसका है, 300 या 400 के आसपास, उसका जनरल का भी, मतलब जनरल और BC1 BC2 लगभग लगभग सेम है, मैं क्या बोलूँ ये इसके बारे में आप खुद जानते हैं। और जो ST SC से बिलोंग करते हैं उसके लिए 1000 CML Rank भी है तो भी उसको चांसेस बनते हैं चारों BEd College में लेने के, ठीक है। इसके साथ साथ अगर आप पीएच कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो इसमें मैंने देखा है जिस कॉलेज में मैं पढ़ा हूँ, झारखंड बीएड, झारखंड के जो रांची का कॉलेज है, government teacher training college Ranchi, वहाँ पे मेरा एक फ्रेंड था जो पीएच कैटेगरी से बिलोंग करता था, उसका रैंक लगभग 18,000 के आसपास था, फिर भी उसके एडमिशन हुए। यानी पीएच कैटेगरी के बच्चों के लिए कोई दिक्कत नहीं है, लगभग 10,000 15,000 के रैंक भी है तो आपका एडमिशन होने के चांसेस बनते हैं। हाँ, फर्स्ट काउंसलिंग में अगर आप देखें तो CML Rank आपका कितना होना चाहिए, 500 के नीचे, यानी अगर 400 के नीचे हुआ तो और भी अच्छी बात है। किसके लिए? जनरल और एस बीसी के लिए, बीसी वन हो या फिर टू हो, दोनों के लिए। और एस टी एस सी के लिए 800 टू 1000 भी अगर हो, ठीक है, तो उसका भी चांसेस बनता है कि गवर्नमेंट BEd College उसको मिले। क्यों? क्योंकि 400 ही तो सीट है चार कॉलेज में, तो एस टी एस सी के बच्चों के लिए ये प्रेफरेंस मिल सकता है। तो इस video के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि आपकी कितनी चांसेस बनती है गवर्नमेंट BEd College मिलने के और कितनी चांसेस नहीं बनती है। हाँ, हो सकता है आपकी कैटेगरी की रैंक अगर थोड़ा कम हो तो सेकंड काउंसलिंग और थर्ड काउंसलिंग में इससे आ, क्या बोलते हैं CML Rank जो 400-500 मैंने बोला बी सी वन का और जनरल का, वो हो सकता है 600-700 के आसपास भी चले जाए। और इसके जस्ट थोड़ा सा आगे जाएगा आपका कितना, वो B C one sorry S T और एस सी के कैंडिडेट लोग को, ठीक है। तो चलिए आज के video में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट video में। अगर आप नए हैं तो चैनल को लाइक subscribe करना ना भूलें।